film gangubai kathiawadi को लेकर बहुत कुछ कहा जा चुका है। इनफैक्ट जब trailer आया था तब सबसे बड़ा मुद्दा यही उठा था कि vijay raaz एक्टर बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो इस film में ट्रांसजेंडर का रोल निभा रहे हैं। अब लोगों का कहना है कि क्यों ट्रांस कम्युनिटी के लोगों को ऐसे रोल्स के लिए काम नहीं दिया जाता, उनके पास वैसे ही काम नहीं है और जब फिल्मों में ट्रांस पर्सनल का रोल होता है तो वो भी मेल एक्टर्स कर लेते हैं। ट्रांस पर्सनल को कास्ट क्यों नहीं किया संजय लीला भंसाली ने? ये सवाल जब alia bhatt के सामने रखा गया तो आलिया के पास कहने को शब्द नहीं थे। आलिया के पास कोई लॉजिक, कोई रीज़न नहीं था। यही कारण है कि आलिया ने ये पूरी बात संजय लीला भंसाली पर डाल दी। alia bhatt ने कहा कि ये कहानी संजय लीला भंसाली की है, तो वो बेहतर तरीके से समझ सकते हैं कि उनकी कहानी के इस किरदार रजिया बाई जिसका नाम है वो कौन बेहतर तरीके से निभा सके। आलिया ने कहा कि ये सब डायरेक्टर का नजरिया है, हो सकता है संजय लीला भंसाली को इस रोल के लिए vijay raaz ही ठीक लगे हो। दर्शक ने vijay raaz को ऐसे किरदार में पहले कभी नहीं देखा है और vijay raaz एक एक्टर है, उन्हें जो किरदार दिया जाता है वो उस किरदार को प्ले करते हैं। alia bhatt ने कहा कि उन्हें लगता है कि एज एन एक्टर उन्होंने इस किरदार को बेहतरीन तरीके से निभाया है, क्योंकि अगर ये किरदार ट्रांसजेंडर को ही देते या जहां से वो आते हैं उन्हें देते तो शायद इतना क्रिएटिवली स्क्रीन पर नहीं उतर पाता जितना vijay raaz ने उतारा है। वैसे vijay raaz एक बेहतरीन एक्टर है, उनके एक्टिंग टैलेंट पर ज़रा भी सवाल नहीं है, लेकिन जब इस film का trailer सामने आया था तो लोगों ने ये भी एक मुद्दा उठाया था। सोशल मीडिया मुद्दे की जगह है, मुद्दे उठते हैं, बंद होते हैं, यही चलता है। शायद इसीलिए gangubai kathiawadi को लेकर ये सवाल उठा।